देखने वाली बात है। Saurav Dubey Saurav Dubey हमारे साथ बने हुए हैं। सौरभ, क्योंकि हम देख रहे हैं, क्या ये माने ये जो बीजेपी की तरफ से किया जा रहा है अभी, जिस तरह से उपराष्ट्रपति की मिमिक्री को जाटों के अपमान से जोड़ा गया, क्या इसका कारण जो है हरियाणा में इसी यानी 2024 में विधानसभा चुनाव होने हैं और लोकसभा चुनाव होने हैं, क्योंकि जाट वोटर्स यूपी, राजस्थान, हरियाणा इन तीन राज्यों में सबसे ज्यादा खासा प्रभाव रखते हैं, इसलिए जाट राजनीति को पैदा किया जा रहा है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जिस प्रकार से देखिए मिमिक्री के बाद जो है, अब उसके यही देखा जा रहा था कि कहीं मिमिक्री के बाद जो है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के प्रति सम्मान कम ना हो जाए। और जिस प्रकार से भी चैनल पे जो कांग्रेस की प्रवक्ता हैं वो बार बार धनखड़ जी धनखड़ धनखड़ कर रही हैं, वो ये भूल गई कि देश के उपराष्ट्रपति हैं, महामहिम नहीं लगा सकती तो उनको सम्मान तो दे सकती है, खैर कोई बात नहीं। अब रही बात आगे, देखिए जो पार्टियां चुनाव के ठीक पहले जाति का नाम ले रही थी कि हम जाति जनगणना करवाएंगे, जाति जनगणना करवाएंगे, आज उनको जातियों से दिक्कत आ रही है क्योंकि वो चुनाव अपना तीन बड़े स्टेटों में हार चुके हैं। नहीं तो इसके पहले चिल्ला चिल्ला करके वो जातीय जनगणना की बात कराने की बात कह रहे थे। अब जिस प्रकार से आप कह रहे हैं कि महामहिम जो है उनकी जाति बताई जा रही है, अरे भाई अभी आपकी जो इंडिया गठबंधन की मीटिंग हुई थी उसमें mallikarjun kharge जी की जाति क्या नहीं बताई गई थी कि दलित प्रधानमंत्री का चेहरा बनाना चाहिए? ये ममता बनर्जी जी ने तो चिल्ला चिल्ला करके कहा था। तो जब आप लोगों के यहाँ जातियां बताई जाती हैं तो वो ठीक है, दूसरे की जाति जिस प्रकार से अभी समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता बोल रहे थे कि अखिलेश वो कभी वो जो हल खेत में नहीं गए, हल नहीं जोता जिन्होंने, तो मैं पूछना चाहता हूँ अखिलेश यादव क्या कभी खेत में गए क्या? आप प्रधानमंत्री की जाति की बात कर रहे हो, ओबीसी प्रधानमंत्री का तो आप जीवन काल उठा लीजिए, उनके जीवन की शुरुआत आपको मिल जाएगी, लेकिन अखिलेश यादव जी का भी जीवन काल उठा के देखना चाहिए।
लेकिन लेकिन सौरभ जी, बीजेपी तो कहती है ना कि हम हमारे लिए तो चार ही जातियां हैं, गरीब, महिला, किसान, इन्हीं का जिक्र वो करते हैं।
मैं वही नहीं नहीं मैं वही कह रहा हूं कि जब प्रधानमंत्री जी ने इसकी बात कही थी तब लोग विरोध कर रहे थे, और आज जब समा जब तीनों जगह जो है भारतीय जनता पार्टी पूर्ण बहुमत से आई और उसके पश्चात जो है समाज के सभी वर्गों के लोगों को उनके अंदर उसका अधिकार दिया गया। भाई उन्होंने ब्राह्मण, क्षत्रिय और जो पिछड़ा समाज है सभी को मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री के रूप में उनकी भूमिका दी गई, तो उसमें भी विपक्ष को आपत्ति है।
हम्म
तो आखिर जो है विपक्ष जो बार बार जो है खुद पीडीए के नाम पे चुनाव लड़ना चाहती है, खुद ओबीसी के नाम पे चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन लाभ का पद किसी को नहीं देना चाहती।
ठीक
लाभ का पद जो है वो नरेंद्र मोदी सरकार में ही ओबीसी के लोगों को मिलता है, अन्य पार्टियों के लोगों को मिलता है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मेरे पास समय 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 खत्म हो गया है। उम्मीद करते हैं कि हमने कोशिश की है कि किस तरह से जाति के नाम पे politics हो रही है, उसका क्या असर 2024 की जो सबसे बड़ी सियासी जंग होने जा रही है उस पर क्या पड़ेगा, अगले साल जो हरियाणा में विधानसभा चुनाव है उस पर क्या पड़ेगा, और लोगों तक वाकई में ये मैसेज पहुंचा है कि उनका अपमान हो भी रहा है या फिर ये सियासी गलियारों में ही देखने को मिल रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में हमारे साथ शामिल होने के लिए। एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, फौरन हाजिर होंगे, देखते रहिए।